हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। आज हम बात करेंगे कि इन परिस्थितियों में पत्नी को मेंटेनेंस नहीं मिलता या पत्नी को मेंटेनेंस क्लेम करने के लिए कौन सी बातें हैं, कौन से तथ्य हैं जो कोर्ट में साबित करने होते हैं। अक्सर हमने देखा है कि पति पत्नी में अगर झगड़ा होता है तो झगड़े के बाद पत्नी अपने मायके चली जाती है और अपने मायके वालों के साथ मिलके पति और उसके घर वालों को सबक सिखाने के लिए उनके अगेंस्ट झूठे मुकदमे दर्ज कराती है, मेंटेनेंस का मुकदमा दर्ज कराती है। पर अब बदलते समय के साथ साथ अदालतों ने भी अपने रुख में बदलाव किया है, जिसके कारण मेंटेनेंस ऑर्डर जारी करने से पहले पत्नी को कुछ बातें कोर्ट में साबित करनी होती हैं। वो बातें इस प्रकार है। पहली, महिला legally wife, legally wedded wife होनी चाहिए। अगर पत्नी का तलाक हो चुका है तो उसकी दूसरी शादी नहीं होनी चाहिए। अगर उसने दूसरी शादी कर ली है तो मेंटेनेंस क्लेम नहीं कर सकती। दूसरा, के पास दूसरा कारण, महिला के पास वैलिड कारण होना चाहिए जिसकी वजह से वो पति से दूर रह रही है या मेंटेनेंस मांग रही है। अगर कोई कारण उसने बताया भी है तो उन्हें साबित करना पड़ेगा, सिर्फ स्टेटमेंट देने से काम नहीं चलेगा। मान लीजिए पत्नी कहती है कि पति क्रूल्टी करता है या नाजायज़ डिमांड करता है, तो उसे एविडेंस के साथ वो साबित भी करना होगा। तीसरी बात यह है कि पति अगर उसे नेग्लेक्ट करता है, उसे जानबूझकर अपने पास नहीं रखता या ऐसी परिस्थितियां पैदा करता है जिसकी वजह से पत्नी उसके साथ नहीं रह पा रही, तो पत्नी मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। चौथा यह है कि पत्नी के पास अगर कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है या फिर जो इनकम है वो काफ़ी नहीं है जिसमें उसकी बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो पा रही है, तो इस सिचुएशन के अंदर भी वो पति से मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। देखिए, हमने कई जजमेंट आजकल देखे हैं जिसमें पत्नी की इनकम होते हुए भी पत्नी को मेंटेनेंस दिया जा रहा है। जनरली ऐसे मुकदमों में क्या होता है, यह देखा गया है कि पति की इनकम पत्नी से काफ़ी अच्छी होती है और यही वजह होती है कि कोर्ट पत्नी के हक में मेंटेनेंस का फैसला देती है। अब समझते हैं कुछ ऐसी कंडीशन जहां पत्नी को मेंटेनेंस नहीं मिलता। पहली कंडीशन, अगर पत्नी adultery में है, मतलब किसी और पुरुष के साथ रह रही है, रिलेशनशिप में है, तो ऐसी पत्नी मेंटेनेंस की हकदार नहीं है। ऐसी महिला जिसने दूसरी शादी कर ली हो और तो उसे पहले वाले पति से मेंटेनेंस का अधिकार नहीं होता। तीसरा, तीसरी बात, अगर ऐसी महिला जो विलफुली पति के साथ नहीं रह रही हो या ऐसा कोई बहाना बना रही हो जो कोर्ट को वैलिड ना लगे, तो उस केस में भी कोर्ट मेंटेनेंस के ऑर्डर पास नहीं करती है। मान लीजिए पत्नी कहती है कि मुझे सास ससुर के साथ नहीं रहना या घर के कामकाज नहीं करना या खेतों में काम नहीं करना है या अपने पीयर में या सिटी में रहना है, मुझे गांव में नहीं रहना है, तो इस सिचुएशन के अंदर भी कोर्ट ये मानती है कि पत्नी विलफुली पति के साथ नहीं रह रही है, एक तरह का डिजर्शन है और इस कंडीशन में भी मेंटेनेंस ऑर्डर पास नहीं होते।
ऐसी महिला जिसके विरुद्ध सेक्शन नाइन आरसीआर मतलब रजिस्ट्रेशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स की डिग्री पास हो गई हो और वो पति के साथ नहीं रह रही हो, केस में भी पत्नी को मेंटेनेंस नहीं मिलता है और अगर मिला होता है तो वो मेंटेनेंस कैंसिल हो जाता है। ऐसी महिला जिसका तलाक उसके फॉल्ट की वजह से, उसकी गलती की वजह से हुआ, तो ऐसे हालात के अंदर भी महिलाओं को मेंटेनेंस या एलिमनी नहीं मिलती है और अगर मिलती है तो बहुत कम मिलती है। तो ये थी आज की कुछ बातें जो हमने इस वीडियो में समझी कि कौन सी सिचुएशन है जहाँ पे महिला को मेंटेनेंस नहीं मिलता है और कौन सी सिचुएशन है कि महिला को मेंटेनेंस मिलता है। देखिए, बदलते माहौल के साथ पत्नी को अब कोर्ट में ये साबित करना होता है कि वो पति के साथ क्यों नहीं रह रही है, ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ हैं। मान लीजिए पति किसी और के साथ रहता है, किसी और महिला को रखता है और पत्नी अगर ये साबित कर पाती है तो इस केस में उसे मेंटेनेंस मिलता है। तो ये कुछ बातें थी जो हमने इस वीडियो में समझी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Please subscribe my channel and press the bell icon. फिर मिलेंगे।